हेलो, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। आज perception में मेरे साथ जो गेस्ट हैं उनका नाम है abduljabbargull, जो कि एक sculptor हैं, painter हैं और एक अमीर आदमी हैं। क्योंकि ये बात सुन के तो लोग ज़रूर पॉडकास्ट देखेंगे। I don't know sculptor और painter सुन के आप इम्प्रेस हुए कि नहीं हुए। और उन्हें 2023 में last year pride of performance भी मिला है। जी sir.
Sadia, thank you so much इतना इंटरेस्टिंग इंट्रोडक्शन कराने का। और हाँ, अमीर I think हाँ ये मैं कह सकता हूँ।
क्यों? क्योंकि सर, अ, हमारे यहाँ painter आर्टिस्ट का सुन के लोग इतने इम्प्रेस नहीं होते हैं और शायद इतनी पहले रिस्पेक्ट भी नहीं दी जाती थी। अब तो फिर भी लोगों को अंडरस्टैंडिंग हो रही है, तो इसलिए मैंने आपका ये तारुफ करा है।
नहीं, ये जैसे आ, तुम्हारे पॉडकास्ट का टाइटल भी है ना perception, तो आर्टिस्ट की एक perception बनी हुई है कि एक पागल सा हवनक सा आदमी कोने में बैठा हुआ, बाल बिखरे हुए, वो समहाउ पास्ट में हमारी बन गई है, मीडिया ने भी बनाई है। आप पुराने टीवी ड्रामास देखें, फिल्म देखें, तो वो एक आर्टिस्ट, बट अब वो नहीं है। अब अब आर्टिस्ट एक सेलिब्रिटी है, आर्टिस्ट अमीर आदमी है। और
और सर ये भी, अ, पहले नहीं समझा जाता था कि क्या आर्टिस्ट, अ, बनना एक प्रोफेशन है, क्या उससे अगेन रोज़ी रोटी चल पाएगी?
बिल्कुल, ये अगेन वही perception की बात है। और ये, ये इसमें कुछ हद तक रियलिटी भी है कि एक सर्टेन टाइम पर आर्ट की उस तरह से अप्रिसिएशन नहीं थी, आर्ट लोग इस तरह से बाय नहीं करते थे या एक्वायर नहीं करते थे। But last I would say thirty forty years, thirty years almost Pakistan में आर्ट का बहुत बूस्ट हुआ है। बहुत सारी गैलरीज, बहुत सारे आर्ट इंस्टीट्यूट्स।
सर मैं चाहूँगी कि थोड़ा सा आपकी जर्नी से शुरू करें। ये मैंने आपके फेसबुक पे पढ़ा था कि आपका ताल्लुक मीरपुर ख़ास से है। मीरपुर ख़ास से लाहौर आना, नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स में पढ़ना, कुछ बताएं।
मीरपुर ख़ास इंटीरियर सिंध में एक है जगह, पहले वो सॉर्ट ऑफ छोटा एक टाउन सा था, अब कंपैरेटिवली ज़रा बेहतर हो गया है, सिटी हो गई है। वहाँ से है मेरा ताल्लुक़। और वहाँ एज सच कोई आर्ट की कोई आर्ट इंस्टीट्यूट या आर्ट ट्रेनिंग का तो कोई उस तरह से सीन था नहीं। तो हमारे लिए कमर्शियल बोर्ड पेंटर्स या सिनेमा होर्डिंग painter जो है वो हमारे इंस्पिरेशन होते थे। तो बस वो स्कूल जाते हुए आ, आ, वो देख के फैसिनेशन होती थी कि ये अच्छा कैसे बनाते हैं, ये कैसे लिखते हैं इतने बड़े बड़े। तो एक दिन आउट ऑफ ब्लू मैं एक सिनेमा होर्डिंग painter के पास चला गया। मैंने कहा जी मुझे ये अच्छा लगता है और मुझे ये सीखना है। उन्होंने भी कहा आ जाओ कल से। तो मैं अपने स्कूल के बाद, और सिनेमा में ये होता था कि वीकली फिल्म बदलती है ना, तो आप हफ्ते में एक दफ़ा जाते हो। उस उस ज़माने में फ्राइडे को फिल्म चेंज होती थी, तो वो थर्सडे हम जाते थे और पूरा दिन स्कूल के बाद वो रंग बना रहे हैं या हेल्प कर रहे हैं। मतलब उस ज़माने की जितनी भी फ़िल्में होती थी, पंजाबी फ़िल्में भी होती थी वहाँ पर लगती थी, इंग्लिश फ़िल्म भी आती थी, और वो वो हम उसके फिर बोर्ड लिखते भी थे। और वो एक ज़माना ये था कि सुल्तान राही का फेस मुझे ज़बानी याद हो गया था, तो मैं बग़ैर <laughs> देखे उसको जो है वो इतनी दफ़ा बना बना के ना ये वो होता है। तो बट मेरा इंटरेस्ट जो है वो कैलीग्राफी की तरफ था, बोर्ड लिखने की तरफ, फिर ग्रेजुअली मैं तस्वीरें बनाने की तरफ।
और मुझे ये बताएं कि वैसे मैं बताती चलूँ कि सर नईम का ज़िक्र हुआ है, वो सर के बहुत अच्छे दोस्त हैं आर एम नईम, और एक बहुत फेमस painter भी हैं। तो मुझे ये बताएं कि nca में भी उस ज़माने में ये पढ़ना और लोगों का एटीट्यूड, टीचर्स का रवैया, वो सारा कैसा था?
I think हम एक्चुअली हो
और क्या वो एक है ना कि क्या आप जैसे एक छोटे शहर से आए और जो लोग ऑलरेडी लाहौर में रह रहे हैं या कराची से आए हैं, वो सोच का क्या फ़र्क था, काम का क्या फ़र्क था?
बड़ा सादिया, वैसे तो nca में जिसने जो भी टाइम गुजारा है उसे लगता है कि बहुत आइडियल टाइम था और हम उनने सबसे ज़्यादा मज़े किए हैं।
बिल्कुल ऐसे ही लगता है।
सो हमें भी यही लगता है और कि हमारा बड़ा आइडियल टाइम था और हमारा जो बैच था वो बहुत आउटस्टैंडिंग बैच अब इसलिए कहा जाता है कि उस बैच के बहुत सारे लोग बहुत प्रोमिनेंट आर्टिस्ट हैं इस वक्त पाकिस्तान के। अच्छा, उस वक्त वो जो डाइवर्स एक बैकग्राउंड के लोग आते थे वहाँ पर, तो वो एक बहुत मज़ेदार आपको एनरिचिंग एक्सपीरियंस होता था। अब जैसे मैं मीरपुर ख़ास से गया हूँ या रिमोट एरिया से गए, हमें ना उर्दू सही आती ना अंग्रेज़ी सही आती, और कोई कराची से गया है तो वो वहाँ से, लेकिन हमारी ड्राइंग और हमारी पेंटिंग इतनी अच्छी है कि हम क्लास में हीरो बने हुए हैं, तो हम उनसे अंग्रेज़ी सीख रहे हैं, वो हमसे ड्राइंग सीख रहे हैं।
सो ट्रू। ये बात मैं बताती चलूँ कि मैंने भी नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट से ग्रेजुएशन किया है और nca एक वाहिद इदारा सर मुझे कॉलेज लगता है जहाँ पे सोशल स्टेटस की वजह से आपको डिवीज़न नहीं मिलती। वहाँ पे कैंटीन पे वो लड़का भी आपको मिलेगा जिसकी जेब में हज़ार रुपए का नोट है, वो भी मिलेगा जिसकी जेब में ज़ीरो रुपया है, और वो भी मिलेगा शायद जिसकी जेब में एक लाख रुपया है। लेकिन सेल्फ रिस्पेक्ट के लेवल पे और दोस्ती के लेवल पे वो तीनों लोग इक्वल होंगे। वहाँ मैं इस कॉलेज में अपने ये नहीं देखती थी कि सबको इक्वल रिस्पेक्ट दी जाती थी।
उसकी उसकी कई वजूहात हैं ना, उसकी वजूहात जैसे मैंने कहा कि आ, आ, कोई स्किल में अच्छा है, कोई अपीयरेंस में अच्छा है, कोई बोलने में अच्छा है, कोई फाइनेंशियली अच्छा है, तो वो डाइवर्सिटी आप। और दूसरी बात ये कि अगर किसी ने आ, पैसों की बुनियाद पे ज़रा सा कोई नखरा दिखाया तो फिर आपको पता है कि उसका हाँ, उसको वो उसे मिल जाती थी।
शट अप कॉल मिल जाएगी उसे।
तो वो I think अब जैसे अभी भी मतलब जब मैं वहाँ से गया तो कोई गिलगित से आ रहा है, कोई पता नहीं कहाँ से, आप इनरिच कैसे होते हो, जितनी डाइवर्स आपको एक्सपीरियंसेस, चीज़ें और फीडबैक मिलती है तो आप अब वो सारी जब डाइवर्सिटी, और उस ज़माने में हम जब पढ़ते थे तो फॉरेनर भी आते थे, मतलब कीनिया के स्टूडेंट्स थे उस ज़माने में, यहाँ से यमन से और अरब कंट्रीज़ से भी होते थे।
बिल्कुल।
तो बड़ी एक बहुत इंटरेस्टिंग माहौल था और वो कभी कभी पुरानी तस्वीरें देखते हैं तो बहुत ज़बरदस्त मेमोरीज़ हैं।
फोर इयर्स का I think आपके एक्सपीरियंस था कॉलेज का, उसके बाद फिर क्या डिसाइड किया कि बस पेंटर बनेंगे, जॉब करेंगे और क्या क्या सोचा फिर? क्या रहा?
नहीं, मेरी मेरी और अब अगेन ये भी स्टोरी बड़ी इंटरेस्टिंग है।
हार्डशिप्स क्या थी?
मैंने कई दफ़ा बताया कि वो आ, मुझे कॉल कर लिया गया और प्रिंसिपल बैठे हुए और सारे डिपार्टमेंट हेड बैठे हुए और मेरा सारा जो रिकॉर्ड उनके हाथ में तो वो कहते हैं कि भाई ये तुम क्यों इतना इतना अच्छा तुम डिज़ाइन में कर रहे हो और सब कुछ हो रहा है तुम क्यों फाइन आर्ट्स में जा रहे हो?
प्लीज़ बताएँ।
तो वो मियाँ सलाउद्दीन साहब होते थे उनका एक अपना स्टाइल था ऐसे करके कहते हैं कोई लड़की का चक्कर होगा। <laughs> मैंने कहा लड़की का चक्कर नहीं सो I think वो एक कांस्टेंट बम्बार्डमेंट और फिर मेरा एप्टीट्यूड या मेरी जो इंक्लिनेशन थी वो आर्ट की तरफ मेरे दोस्त सारे फाइन आर्ट्स वाले ज़्यादा थे। मैं फर्स्ट ईयर में होते हुए थर्ड ईयर फोर्थ ईयर की क्लासेस में जाके बैठ जाता और उनके साथ ड्राइंग करना। तो I think वो सारी चीज़ें ने मिला के मुझे वो डिसीजन लेने पे मजबूर किया। I switch to fine arts और फाइन आर्ट्स में जैसे आपने कहा कि वही कि पेंटर बनना है और पेंटिंग करनी है।
और सर मुझे आपकी इस बात से लग रहा है कि उस टाइम पे आपका self discovery का जर्नी भी शुरू हुआ।
एब्सोल्युटली
थोड़ा सा इसके बारे में हम बताएंगे ताकि जो लोग हमें सुन रहे हैं उन्हें भी पता चले कि self discovery की जर्नी क्या होती है। इवन मुझे लगता है आप आर्टिस्ट हैं या नहीं हैं, आपको ये पहचानना चाहिए कि आप खुद कौन हैं। ये अक्सर हम सुनते हैं, अपने आप को पहचानो, believe in yourself, get to know yourself, लेकिन समझ नहीं आती कि कैसे।
नहीं ये सारे लोडेड वर्ड हैं और हम वर्ड बोल देते हैं लेकिन उनकी जो इन डेप्थ मीनिंग है अब self मतलब self को अगर आप डिस्क्राइब करने लगें तो पचास हज़ार किताबें लिखी जा सकती हैं और मतलब वो बहुत एक लोडेड लफ्ज़ है ना ये और एक्सप्रेशन मैं स्टूडेंट्स को अक्सर ये कहता हूँ कि एक्सप्रेशन क्या चीज़ है self क्या चीज़ है तो self को डिस्कवर करना क्या है self को रिप्रेजेंट करना क्या है तो ये काफ़ी लोडेड वर्ड्स हैं। तो I think ये जो ये देखें ना जो जर्नी में ट्विस्ट एंड टर्न आ रहे हैं जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि आप कहाँ से जर्नी शुरू हुई सिनेमा होर्डिंग painter से फिर कहाँ डिज़ाइन फिर कहाँ फाइन आर्ट में पेंटिंग और पेंटिंग में जाके स्कल्पचर को मेजर ले लेना।
तो सर हम मुझसे शेयर करें कोई ऐसा वाक़या जिसमें आपकी कोई वल्नरेबिलिटी हो या जिससे इंस्पिरेशन कोई मिल रही हो, कोई ऐसा वाक़या है जो शेयर करना चाहेंगे?
पता है सादिया इंस्पिरेशन के लिए कोई ख़ास वाक़या होना ज़रूरी नहीं है। इंस्पिरेशन हर वक्त कॉन्स्टेंटली हो रही होती है। आप अभी जो आप बात कर रही हो ना कि बॉर्न आर्टिस्ट या आर्टिस्ट कौन होता है या क्या देखो पैदा तो हम सब होते हैं और मुझे सब ये लगता है कि हम सब ख़ास हैं, हम में से कोई भी आम नहीं होता, मतलब कोई अल्लाह ने आम चीज़ नहीं बनाई, स्पेशली ह्यूमन बीइंग, हम अशरफुल मखलूक़ात, हमें कहा है बेस्ट ऑफ द क्रिएशन, लेकिन उसकी अपनी वर्थ की रिकग्निशन, अपनी वर्थ को पहचानना वो बहुत कम लोग कर पाते हैं। अब जैसे मिसाल के तौर पे आ, आ, बच्चों को आप कहो कि आ, आ, कुछ लिखो तो शायद वो लिखने में हेजिटेट करें, लेकिन आप उनको कहो कि मेरी पोर्ट्रेट बनाओ तो वो फ़ौरन कुछ यूँ करके और वो ये मामा हैं, ये पापा हैं, ये ये कर, तो यानी इनबिल्ट कोई चीज़ होती है और चीज़ों को बनाना और कंसीव करना और चीज़ों को मुख्तलिफ़ तरीके से देखना ये हर एक में होता है, लेकिन कोई नर्चर कर पाता है, किसी को वो एनवायरनमेंट मिल जाती है, कोई को नहीं मिलती तो वो रिबेलियस होके वो अपनी जो भी उसने करना होता है वो करता है, बट वो होता ज़रूर है।
हम्म, मुझे आपकी इस बात, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात लगी कि होता हर एक के अंदर है, पर नर्चर कोई कोई कर पाता है या बच्चों को इन्वायरमेंट वो नहीं मिलता, तो बड़े होके भी उन्हें बाज़ दफ़ा अपना एक्सप्रेशन नहीं पता होता जो उनके एक्शन से नज़र आ रहा होता।
एब्सोल्यूट, बिल्कुल।
सिर्फ ओवरऑल पाकिस्तान में जो हमारा रवैया है आर्ट के बारे में, आर्टिस्ट कम्युनिटी के बारे में, इवन मैं देखती हूँ अब कोई कहीं जाके मीडिया में actor, singer, director, producers and film makers को रिस्पेक्ट देना शुरू हुए हैं लोग, लेकिन उसकी भी एक बड़ी वजह मुझे नज़र आती है, कहनी चाहिए कि नहीं कहनी चाहिए, पर बड़ी वजह है कि वो इंडस्ट्री फाइनेंशियली कामयाब है, इसलिए वो रिकग्नाइज्ड भी हो रही है।
हम्म।
और जब हम आते हैं अपनी आर्टिस्ट कम्युनिटी, painter, sculptor और इस तरफ आते हैं, तो इधर आप अभी तक कितनी कामयाबी देखते हैं? और जब स्पेशली कंपैरिजन करते हैं, मैं अक्सर सुनती हूँ रेजिडेंसी हो रही है न्यूयॉर्क में डिफरेंट आर्टिस्ट की, कभी किसी आर्टिस्ट का काम किसी बाहर गैलरी में लग रहा है, तब आप इवन फंडिंग भी अक्सर मिलती है, तो क्या पाकिस्तान का एनवायरनमेंट और दूसरा अगर वर्ल्ड का भी कंपैरिजन करें तो उस पर क्या टेक है आपका?
हम्म। देखो, ये आई थिंक एक सबसे लोएस्ट कैटेगरी है कि किसी को पैसों की बुनियाद पे ग्रेट मानना या किसी को फाइनेंशियल बेसिस पर, अगर ये आईक्यू की या इंटेलेक्ट की ये लोएस्ट लेवल होती है कि आपको आपको अगर बड़ी गाड़ी से उतर रहा है तो आप उसको रिस्पेक्ट करें और अगर कोई साइकिल पर से उतर रहा है तो आप उसको रिस्पेक्ट ना करें। ये बहुत डेंजरस है। अगर कलेक्टिवली किसी नेशन का ये एक मुझे याद आ रहा है कि एक बहुत अच्छी इंटरेस्टिंग सी सी थी कि जो ग़ुलाम कौमें होती हैं ना, उनके लिए जो मक्कार होता है वो आ, शायद उसको वो अक्लमंद समझते हैं और जो करप्ट होता है वो उसको वो लीडर समझते हैं। तो इस तरह की चीज़ें जब कलेक्टिव आपका तो फिर आपके मयार फ़र्क हो जाते हैं। मतलब मैं अगर मोटरसाइकिल पे कहीं जा रहा हूँ, तो मुझे पुलिस वाला किसी और तरह से करेगा और अगर मैं we go में जा रहा हूँ अपनी तो किसी और तरह से। मैं आपको ऑनेस्टली बड़ा एक इंटरेस्टिंग एक्सपीरियंस बताऊँ कि मैं अपने घर से जब आता हूँ, मेरे पास है बड़ी गाड़ी एक, तो जब मैं गाड़ी में आता हूँ तो वो पुलिस वाला एक ऐसे ही मुझे देखते हुए ना यूँ सलाम करते, तो मैं वालेकुम सलाम करके। तो एक दिन मैं बाइक पर जा रहा था कि जल्दी में कुछ मुझे था तो मैंने बेटे की बाइक ली और मैंने कहा मैं करके आता हूँ। तो उसने मुझे रोक के कहता है लाइसेंस दिखाओ, चालान दिखाओ। तो मैंने ऐसे हेलमेट हटाया, मैंने कहा यार जब मैं उस गाड़ी में जाता हूँ तो तुम मुझे सलाम करते हो, अभी मैं बाइक पे जा रहा हूँ तो तुम मुझसे लाइसेंस और ये पूछ रहे हो। तो वो भी हंसने लगा, कहता सर आप वही हैं। मैंने कहा तो
क्योंकि इसकी एक बड़ी वजह है कि हम लोगों लोगों ने एक दूसरे की रिस्पेक्ट करना छोड़ दी है एज अ पर्सन भी, कौम की जहाँ आपने बात की।
रिस्पेक्ट देखो, अगर मैं वही
मुझे बताएं हम करते हैं क्या रिस्पेक्ट जो आम लोगों की भी जो आ, हमें आसपास नज़र आते हैं?
नहीं करनी चाहिए, अब करते हैं या नहीं, अब अगेन जब आप चीज़ों को, अब मुझे नहीं पता कि जनरलाइज़ करना चाहिए नहीं करना चाहिए, लेकिन एज एन आर्टिस्ट ये जब आप ओवरऑल माहौल को देखते हो, चीज़ों को देखते हो, तो मुझे लगता है कि बहुत सी जगह पर हम बहुत गलत हैं, लेकिन बहुत सी जगह पर हम बहुत अच्छे भी हैं। ये नहीं है कि बिल्कुल।
किस जगह पे हम अच्छे हैं, मैं सुनना चाहती हूँ। नहीं अच्छे होंगे, I am sure, मैं सुनना चाहती हूँ।
हाँ। देखो बात यह है कि एक ख़ास तरह की बम्बार्डमेंट आप पर होती है, एक ख़ास तरह की कंडीशनिंग आपकी की जाती है कि ये अच्छा है और ये बुरा है और ये आ, मतलब जैसे अभी आप बात कर रही हो कि शोबिज़ की रिस्पेक्ट, अगर एक अच्छा एक्टर है तो उसकी एक्टिंग की वजह से रिस्पेक्ट होनी चाहिए ना, ये नहीं कि वो किस कितने पैसे ले रहा है या कहाँ हॉलीवुड में या बॉलीवुड में या लॉलीवुड में। अब अगर मिसाल के तौर पे कोई पोइट्री कर रहा है, वो सिंधी में कर रहा है, पंजाबी में कर रहा है या अंग्रेज़ी में कर रहा है, तो उसकी पोइट्री पर उसको जज करना चाहिए ना, ये नहीं कि वो किस जगह से ताल्लुक़ रखता है या कौन सी ज़बान में। ये हमारे कॉम्प्लेक्सेस हम में डाले गए हैं। अभी मैं उर्दू में बात करूँगा तो कुछ और।
सर किसने डाले हैं ये कॉम्प्लेक्सेस, मुझे बताएं?
ये कॉम्प्लेक्सेस हम में डाले हैं, हम कॉलोनी रहे हैं भाई, डेढ़ सौ साल दो सौ साल हम एक सर्टेन इन्फ्लुएंस में रहे हैं, तो वो जो भी लोग थे उन्होंने अपनी प्रेजेंस शायद फिज़िकल प्रेजेंस ख़त्म कर दी है, लेकिन अपने आ,
क्यों डाले हैं? आसार छोड़ गए हैं।
छोड़े में।
ये बड़ी इंटरेस्टिंग आपने बात की। अक्सर मैं भी ऐसे गुफ्तगू करती हूँ फ्रेंड्स में या फैमिली में कि वेस्ट का कोई भी इन्फ्लुएंस हम पे होना हमें बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन अगर कोई हमारी आइडेंटिटी है, कोई ऐसी बात है जो हमारे कल्चर से रिलेटेड है, हमारे कंट्री से रिलेटेड है, उसमें हम उसे कहते हुए फ़ख्र नहीं महसूस करते। वेस्ट की बातों को बहुत अच्छा अडॉप्ट करते हैं। इवन वेस्ट में अगर लोग लिबरल हो गए तो हमने लिबरल होना शुरू कर दिया, पर ख़यालात और आइडियोलॉजी की वजह से नहीं हम लिबरल हो रहे, शायद सिर्फ पहनावा चेंज हुआ है।
हाँ। देखो मैंने शायद तुमने पढ़ा भी हो, मैंने अभी कुछ दिन पहले एक वो स्टेटस लिखा था कि वेस्टर्न होने में और मॉडर्न होने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, ठीक है ना।
ओके।
हमारे लिए हमने वेस्ट को मॉडर्न के साथ सिंक कर दिया है। आप अपने ट्रेडिशन में, अपने कल्चर में, अपनी इन्वायरमेंट के मुताबिक अपनी तरह के कपड़े पहन के, अपनी तरह की ज़बान बोल के भी मॉडर्न हो सकते हैं। लेकिन वो जो मैं कंडीशनिंग की बात कर रहा हूँ वो अब देखो ना, मैं इतनी वकालत कर रहा हूँ अपने, लेकिन मेरा हुलिया देखो आप, ये वेस्टर्न है,
पर लेकिन नहीं, आपने इतना प्यारा कुर्ता पहना हुआ है, कॉम्बिनेशन है जीन्स के साथ।
मतलब वो हाँ, कॉम्बिनेशन है ना।
मैंने देसी शलवार कमीज के साथ मैंने ऊपर पहना हुआ है जैकेट।
अच्छा, उसमें ये उसमें ये कि मुझे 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 वहाँ की जीन्स पहनने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे वहाँ का मतलब पोनी बनाने में कोई इशू नहीं है, लेकिन मुझे उस उनकी तरह से सोचने में इशू है।
हाँ।
उसकी वजह ये कि मैं उस माहौल में नहीं हूँ। अगर मैं यूरोप में पैदा होता तो मैं शायद उस तरह से सोचता। मुझे अगर पाकिस्तान में पैदा किया गया है और इस इन्वायरमेंट में, एक सर्टेन माहौल में, एक सर्टेन फैमिली में, तो उसका कोई पर्पस है। देखो, ज़िंदगी में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है पर्पस। अगर आप ज़िंदगी से, अब ये पॉडकास्ट हम कर रहे हैं ना, आपने कोई सोचा हुआ है, उसकी वजह से ये उसका कोई पर्पस है कि एजुकेट करें लोगों को या कुछ हो, डिफरेंट तरह के गेस्ट आए, वो अगर ये पर्पस निकाल दो तो इसका क्या मकसद है?
जी।
कुछ भी नहीं, वेस्ट ऑफ टाइम। तो इसी तरह से पर्पस, ज़िंदगी की हर चीज़ में पर्पस इंपॉर्टेंट है। और मैं उस लेवल पर जाके आपको समझाऊँ कि अगर मुझे जिसने पैदा किया है उसने कोई ना कोई पर्पस की वजह से पैदा किया है, मुझे ऐसे ही नहीं पैदा किया। मुझे इस माहौल में जो मैं बात कर रहा हूँ, इस माहौल में, उस फैमिली में, उस लोगों में, इस ज़बान बोलने वालों में पैदा करने का कोई ना कोई पर्पस है। और जो आप इंटेलेक्ट की बात करते हो या self की अवेयरनेस की जो हमने शुरू में बात की ना, अगर आपको अपनी ज़िंदगी का पर्पस समझ में आ गया तो आपको self समझ में आ गया।
जी। सर वो वो समझ कैसे आता है पर्पस? थोड़ा सा अगर आप गाइड करें हमारे यंग लोगों को, पर्पस कैसे समझ आएगा? एक तो पीयर प्रेशर बहुत होता है फैमिली का, सोसाइटी का।
पर्पस
जैसे अगर आपने स्कूल ख़त्म करना है, फिर आपने कॉलेज ख़त्म करना है, फिर आपने जॉब करनी है। मुझे तो ये चीज़ें ही नहीं समझ आती कि ये इतना ऑर्डर में सब क्यों करना है। हो सकता है किसी ने स्कूल पूरा ख़त्म ना करना हो।
ये जो ऑर्डर है ना, यही तो कंडीशनिंग है। मतलब आपके जहन में बताया गया है कि आप इस तरह से पढ़ेंगे, इस तरह से आप ग्रेजुएट होंगे और उसके बाद ये नौकरी के लिए आप धक्के खाएंगे और वो अच्छा, मुझे ये बताएं ना कि लफ्ज़ जो हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं। नौकर में और ग़ुलाम में क्या फ़र्क है? ठीक है, आप किसी को किसी ज़माने में ग़ुलाम कहते थे, आज उसको आप नौकर कह लें, तो क्या फ़र्क रह गया? मतलब काम आप वही ले रहे हैं। अच्छा, एक एक तो ये था कि एक एक अंडर प्रिविलेज या कुछ इस तरह की जगहें या लोग थे जिनको कि आपने पकड़ा और अपने ग़ुलाम बना लिया। अब जब देखा कि ह्यूमन इंटेलेक्ट जो है वो ग्रो कर रहा है, तब एक सर्टेन तरह का सिस्टम बना दिया कि उस सिस्टम में आप खुशी खुशी ग़ुलाम बन रहे हैं। आपको एक आदमी एक आदमी मैट्रिक फेल बिलियनर है और उसने अपने कोई पचास हज़ार मुलाजिम रखे हुए हैं जो कहीं ऑक्सफोर्ड से पढ़ कर आया है, कोई कहीं से पढ़ कर आया है, कोई कहीं से पढ़ कर आया है। तो वो क्या है, मतलब वो इवेंचुअली है तो नौकर ही ना। तो वो जो सेल्फ रिस्पेक्ट, मतलब आपको क्या ग़ुलामी के लिए पैदा किया है, आपको नौकरी के लिए पैदा किया है? मैं ये नहीं कहता कि सब सारे इंटेलेक्ट हो जाएं या सारे ही, वो भी एक अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, लेकिन one should think about it कि मेरी मुझे पैदा करने का पर्पस क्या है। मुझे पैदा करने का पर्पस ये है कि मैं चार लोगों को सर्व करूं या चार हज़ार को करूं या चार करोड़ को करूं या चार अरब को करूं। तो जैसे जैसे आपका वो you know आपका विजन आपका वो बदलता जाएगा, आपकी self discovery बढ़ती चली जाएगी।
अच्छा सर, थोड़ा सा मैं चाहूँगी आप अपनी फैमिली के बारे में भी बताएं। मैं अक्सर आपकी वाइफ़ की, आपके बेटे की भी फ़ोटोज़ देखती रहती हूँ फेसबुक पे, तो वो रिलेशनशिप आपका आपकी वाइफ़ के साथ किस तरह का है, वो ज़रा बताएं।
तो मैंने कभी अपनी फैमिली life को, अपनी पर्सनल life को अपनी प्रोफेशनल life में मिक्स नहीं होने दिया। मेरी फैमिली जो है वो माशाल्लाह मेरे तीन बेटे हैं, तीनों जो है वो अपने तौर पे इस्टेब्लिश्ड हैं। मेरी वाइफ जो है वो कम्प्लीटली हाउस वाइफ हैं। उन्होंने बहुत अच्छी अपब्रिंगिंग की अपने बच्चों की, मेरा बहुत ख्याल रखा। तो मेरा ख्याल 99% लोग कहते हैं कि मेरी सक्सेस में मेरी वाइफ का सबसे ज़्यादा, क्योंकि अगर वो घर पे आ, वो टाइम ना देती, वो बच्चों को उस तरह से ना करती, तो शायद मैं मेरे पास वो मार्जिन ना होता। अच्छा, इसी में अब अब देखो मैं एक, एक और बात बताऊं कि जब औरत के लिए या ख़ातून के लिए दो चॉइसेस होती हैं, एक उसका करियर और एक उसकी फैमिली। सो बहुत सी जो हैं वो फैमिली सेक्रीफाइस करती हैं, अपने करियर बना लेती हैं। बहुत से अपने करियर सेक्रीफाइस करती हैं और अपनी फैमिली को बना लेती हैं। मेरे ख़्याल में जिस ख़ातून ने अपना करियर सेक्रीफाइस करके अपनी फैमिली बना दी, वो उससे कई गुना ज़्यादा सक्सेसफुल है जो शायद वो ये ना करके करती। सो जब अगर आपने और फैमिली बनाना, इससे बड़ा कोई करियर है ही नहीं। इससे बड़ा मतलब इससे बड़ा इससे बड़ी क्या अचीवमेंट एक माँ के लिए होगी कि उसका बच्चा जो है वो उसके बच्चे की लोग तारीफ़ कर रहे हों कि वेल बिहेव है और अच्छी तरह से है और अच्छा प्रोफेशनल है और सब कुछ। तो I feel bless कि वो माशाल्लाह बच्चे फैमिली सब बहुत गुड है।
एक तो मेरे ज़हन में तीन क्वेश्चंस आ रहे हैं आपकी इस बात को सुन के कि आप जैसे लोग हमारे टीवी ड्रामा में क्यों नहीं दिखाए जाते, जिसमें आर्टिस्ट भी हैं, कामयाब भी हैं, मैरिड भी हैं, माशाल्लाह बच्चे भी हैं और वाइफ हस्बैंड वाइफ की एक रिस्पेक्टफुल रिलेशनशिप भी है। सर मुझे इसमें एक चीज़ ये बताएं कि अगर तो औरत बाय चॉइस अपना शादी के बाद करियर कंटिन्यू नहीं करती तो ठीक है, लेकिन अगर वो करना चाहती है तो आपको लगता है, क्योंकि आजकल ये बड़ी गुफ्तगू हो रही है कि क्या औरत औरत को फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होना चाहिए जिस तरह के हालात हैं हमारे मुल्क के, तो आपको लगता है कि औरत को वो बैलेंस किस तरह से लाना चाहिए फैमिली को लुक आफ्टर करने का और अपने करियर को, अपने ड्रीम्स को परसू करने का?
एम्बिशियस होना कोई बुरी बात नहीं है। अगर आपको लगता है कि ये सारी चीज़ें आप कंफर्टेबली कर सकते हो, गो फॉर इट। लेकिन अगर आपको कहीं पे भी एज ए वुमेन अगर आपको कहीं पे भी लगता है कि आपके उसकी वजह से आपकी फैमिली डिस्टर्ब हो रही है, सो मेरी एडवाइस ये होगी कि just quit your career, focus on your family.
बहुत सी ख़वातीन को ये बुरा लगेगा। <laughs> लेकिन मेरे ख़्याल में life का यही एक पर्पस होना चाहिए to find out that balance जो मेंटेन करे हेल्दी लाइफस्टाइल को, जिसमें आपकी एक हैप्पी फैमिली और एक आपका करियर भी साथ साथ आए।
कोई बात
सर थोड़ा सा मुझे अब, अब काम कर बात करते हैं आपके काम के बारे में कि आपकी पेंटिंग या sculptor की इंस्पिरेशन आपकी क्या है? जैसे मैंने देखा था ह्यूमैनिटी, पीस, ऑर्डिनरी सोल्स भी आपने लिखा हुआ था कि वो आपकी इंस्पिरेशन रही हैं आपके काम में, बताएंगे हमें?
नहीं। जैसे अभी हमने शुरू में बताया ना कि आ, कोई एक आपकी अंडरस्टैंडिंग फिक्स नहीं होती। जैसे जैसे आप ग्रो करते हो एज ए पर्सन, जैसे जैसे आप इवॉल्व करते हो, ऐसे ऐसे आपका आर्ट, आपके थॉट प्रोसेस, वो सारे इवॉल्व होते चले जाते हैं। अब जब आप मीरपुर ख़ास में हैं तो वो सुल्तान राही का की तस्वीर या किसी शबनम की तस्वीर बनाई और वो शक्ल मिल गई और लोगों ने कहा ये शबनम है तो आप मास्टर हो गए ना। लोगों ने कहा कि आप तो जी कमाल हैं। मैं अब वो एक ठीक है, वो एक सर्टन लेवल है क्राफ्ट का। तस्वीर बनाना, इमेज बनाना या फॉर्म बनाना आर्ट नहीं है मेरे नज़दीक। आर्ट है उसके अंदर, उसके पीछे थॉट प्रोसेस, उसका कंटेंट। अब तो मैंने बहुत सारी वीडियो भी, वो फ़नी वीडियोस आती हैं कि वो कुछ लोगों ने बंदरों को ट्रेंड कर दिया है तो वो ब्रश पकड़ के पेंट कर रहे हैं। कुछ लोगों ने सीरियसली एक, एक कुत्ते को मैंने देखा कैनवस पे वो पेंट कर रहा है कि वो तस्वीर बना रहे हैं। तो वो इमेज बनाने से वो आर्टिस्ट नहीं हो गए। और अब कल परसों ही मैंने एक वीडियो देखी कि एक हाईटेक वो रोबोट और वो एक जो है वो मशीन, उसने वो रियलिस्टिक पोर्ट्रेट पेंट कर रहा है और ब्रश के स्ट्रोक्स लेके। तो क्राफ्ट एक इंग्रेडिएंट है, स्किल एक इंग्रेडिएंट है, वो इटसेल्फ आर्ट नहीं है। तो मेरी जर्नी उसी से, और मतलब मैं कहता भी हूँ कि वो आप एक सर्टेन स्किल जो है वो अपनी डेवलप करें ताकि आपको उसकी क्राफ्ट का पता हो। जब आपको क्राफ्ट का पता चल जाएगा तो फिर आपको जो कहना चाहते हो उसमें आसानी होगी। एग्जैक्टली ऐसे ही जैसे सिंगिंग में आप रियाज करते हो, सीखते हो, फिर आप जो मर्जी गाना गाने, स्टोरी होती है, आप उसको करते हो।
या फिल्म में एक स्टोरी होती है।
तो आर्ट में भी मेरा ये बिलीव है कि आप एकेडमिकली अपने आप को साउंड करें एक सर्टेन लेवल तक, और फिर उसके बाद अगेन वो जो भी जो भी आपका थॉट प्रोसेस है, जो आपके ख्याल हैं, आप उसको एक्सप्रेस करने की कोशिश करें। मेरे काम में वो रियलिस्टिक से शुरू हुआ, फिर ग्रेजुअली वो एक ऑर्डिनरी सोल, यानी मैंने जब यूनिवर्सल ह्यूमन बीइंग की बात करना शुरू की तो वो एक यूनिवर्सल फॉर्म डेवलप हुई, फिर वो यूनिवर्सल फॉर्म के साथ एक यूनिवर्सल टेक्स्ट डेवलप हुआ। वो सिंबल्स हैं डिफरेंट, सिंबॉलिक है वो काम, तो जो जो काम होता है फिर आप उसको एक्सप्लेन करते हो। फिर वो विंग थॉट वाली मेरी सीरीज़ जो आजकल बहुत हिट हुई हुई है, वो वो डेवलप हुई।
जी जी।
तो वो एक मैं उसको विंग थॉट कहता हूँ कि वो थॉट की एक सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है। अब अगर मिसाल के तौर पे थॉट तो इनटेंजिबल है ना, उसको तो आप मैं अगर मैं एज एन आर्टिस्ट उसको दिखाऊंगा तो मैं कैसे,
यानी कि थॉट की कोई बॉडी नहीं है, फॉर्म नहीं है, वो आपके अपने काम के थ्रू दिखाएंगे।
फॉर्म बॉडी नहीं है काम के थ्रू। तो मैं जब उसको अब उसको कोई देख के कोई उसको एंजल कहता है, कोई उसको कहता है ये कोई बर्ड फॉर्म है, कोई मैं मैं उसकी रिस्पेक्ट, लेकिन आ, मेरे लिए वो थॉट है, विंग थॉट।
वेरी
तो इस तरह से डिफरेंट चीज़ें फिर एज एन आर्टिस्ट समटाइम्स देखो मैं बहुत बताऊं कि हम, मुझे पर्सनली ये लगता है कि हम सब साइमल्टेनियसली दो दुनियाओं में रहते हैं। एक ये फिज़िकल वर्ल्ड है और एक स्पिरिचुअल या इंटेलेक्चुअल वर्ल्ड है, ठीक है। तो फिज़िकल वर्ल्ड से इंटरेक्शन के लिए ये सब चीज़ें, बातें करना, समझाना, ये वो, लेकिन जो स्पिरिचुअल वर्ल्ड है उसमें ना वो विद इन your self है। तो समटाइम्स एज एन आर्टिस्ट जब मैं इस फिज़िकल वर्ल्ड में जो कुछ हो रहा था उस पर कमेंट करना होता है, मैं वो भी करता हूँ, लेकिन मोस्ट ऑफ the time जो मेरा इनर साइड है, जो मेरा स्पिरिचुअल साइड है, जो वो एक्सपीरियंसेस हैं जिन्हें मैं लफ्ज़ों में नहीं बयान कर सकता, तो फिर मैं सहारा लेता हूँ अपने आर्ट का।
मुझे ये बात बड़ी आपकी इंटरेस्टिंग लग रही है, स्पिरिचुअल वर्ल्ड वाली, कि दो दुनियाओं में इंसान रहता है। इसको हम एनर्जी से भी लिंक कर सकते हैं कि बाज़ दफ़ा होता है ना कि हमें लगता है कि अच्छा अब अच्छा खासा मूड चल रहा है या काम चल रहा है, पर दो तीन दिन में अगर हमने किसी पे बुरा कमेंट कर दिया है या कोई झगड़ा हो गया है तो वो एनर्जी ख़राब सी हो जाती है और आपने जो अलग से काम करना होता है, जो भी आपका चल रहा है, वो आप डिस्टर्ब सा फील कर रहे होते हो।
सादिया,
मतलब कुछ होता है कि उस स्पिरिचुअल वर्ल्ड को सेफ गार्ड करने के लिए कुछ
गेम गेम है ही एनर्जी का। हम तो मटेरियल तो सिर्फ थोड़ी देर के लिए है ना। मैं साठ साल सत्तर साल जीऊँगा, ये मटेरियल ख़त्म हो जाएगा, लेकिन जो एनर्जी है मेरी, जिसको आप सोल कह लो, जो आप इसको स्पिरिट कह लो, वो तो इन्फिनिट है ना। तो इस बॉडी में रहते हुए अगर मैंने उस एनर्जी को अंडरस्टैंड कर लिया, और ये एनर्जी इस हद तक इफ़ेक्ट करती है कि अनबिलीवेबल। मैं अभी बैठे बैठे आपका मूड ख़राब कर सकता हूँ। अभी यहाँ कोई एक बंदा ऐसा आ जाए जो आते के साथ ही वो एनर्जी, किसी माहौल में आप चले जाओ, वहाँ की एनर्जी आपके मुताबिक ना हो,
कहते हैं ना बिल्कुल वाइब मैच नहीं कर रही, हाँ या हाँ।
मैच नहीं कर रही थी, तो आप वो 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 चीज़ें तो एक्चुअल रियलिटी है ही वो, जो नज़र नहीं आता, जो दिखता नहीं है, वही रियल है।
Really?
ये तो वो देखना है, और ये जो दिख रहा है इसके थ्रू देखना है।
जो दिखता नहीं है वो देखना है।
मतलब आपको एक टाइम दिया गया है कि इसको इसके थ्रू वो देखो, वो समझो जो नज़र नहीं आ रहा, जो सुनाई नहीं दे रहा इनसे। अभी मैंने आ, कल आते हुए एक लिखी है तो मुझे याद नहीं है, मैं ऐसी
प्लीज़।
जनरली मैं लिखता नहीं हूँ, लेकिन मैं पता नहीं कल मुझे ऐसी दिल चाहा तो मैंने ये कुछ लिखा, ऐसी तीन चार लाइनें हैं। जो बातें मैं तस्वीर करता हूँ, जो बातें मैं तस्वीर करता हूँ, नक्श करता हूँ, लिखता हूँ या कहता हूँ, ये ख़याल हैं कहीं और के, ये ख़याल हैं कहीं और के, पिन्हा हैं रंगों में, जसदों में, लफ्ज़ों में और आवाज़ में। कुछ भी बेअसर नहीं, चाहे तुम समझो या ना समझो, बस दिल से देखना है, दिल से सुनना है और दिल से महसूस करना है, कुछ भी बेअसर नहीं।
ब्यूटीफुल सर, ब्यूटीफुल। मैं तो खो सी गई हूँ आपकी इन बातों पे। मुझे पता है वो स्पिरिचुअल वर्ल्ड की जर्नी कुछ और इस पे बात करें हमारे साथ। मुझे बड़ा आपका हमेशा से ना एक ठहराव नज़र आता है, एक सुकून महसूस होता है।
सादिया, सब सब कुछ आपको बदल दिया गया है, सब कुछ आपकी अंडरस्टैंडिंग, आपकी चीज़ें। आपको पता है, हाँ, मुझे याद नहीं आ रहा किसकी सेइंग है, आ, लेकिन खुशी का सबसे इंतहाई जो लेवल है ना, वो सुकून है। आप अगर अंदर से बहुत खुश हो ना, तो आप बिल्कुल सुकून में आ जाते हो। अब हमने क्या किया है कि जब हम खुश होते हैं तो हम उसको सेलिब्रेट करने के लिए हंगामा करते हैं, हम उस चीख पुकार करते हैं और हम ये शो करने की कोशिश करते हैं कि हम खुश हैं। हम खुश नहीं हैं, हम खुशी की एक्टिंग करते हैं। तो जब आप कंटेंट होते हो, जब आप पीस के उस लेवल, मतलब खुशी के उस लेवल पर होते हो, तो फिर आप सुकून में आ जाते हो।
और वो खुशियाँ जो शायद हम सेलिब्रेट करते हैं, उसमें भी सेलिब्रेट करने के बाद एम्प्टी महसूस करते हो।
वो होती इसलिए वो आप एक्चुअली सारा पता है क्या,
World has changed so much, नहीं?
कुछ फोर्सेस आपको डिसीव करती हैं, कुछ फिर आप अपने आप को डिसीव करते हो, और वो ठीक है। मतलब एक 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 ट्रेंड बन जाता है कि जी सेलिब्रेशन ये है, मतलब ये करोगे तो वो सेलिब्रेशन होगी। अब उनको कख नहीं पता कि आप आ, ये सेलिब्रेशन नहीं है। सच जो है ना, सच जो हम बात कर रहे हैं, सच क्या है?
सच हर एक का अपना अपना नज़रिया। उस मुझे मुझे मुझ- मुझे लगता है कि कोई अगर वाक़या हुआ है तो मेरा अपना नज़रिया है उस सच को बयान करने का, आपका अपना होगा, कोई और लोग हैं उसका अपना होगा, तो नज़रिया अपना अपना है, नहीं?
बोलो बोलो। बड़ी खूबसूरत बात है और बहुत गहरी बात है कि सच कुछ भी नहीं होता, सच्चा होता है।
सच्चे की कही हुई बात सच्ची, सच, और झूठे की कही हुई बात झूठी। तो अगर आप सच्चे हो, ठीक है ना, तो आप जो कहोगे वो सच है। और दूसरी बात यह है कि सच के लिए आ, मैं कैसे इसको समझाऊं, दो तरह के सच हैं। एक सच वो है जो आपको बताया जाता है और आप सच उसको मान लेते हो, तो वो सच नहीं है, वो आपका माना हुआ सच है। और एक सच वो है जो आपने डिस्कवर किया है।
हम्म।
तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है।
मे बी जो हमारी इंस्टिंक्ट बताती है।
नहीं, वो इंस्टिंक्ट भी बताती है, वो आपके एक्सपीरियंस से भी होता है। मतलब एक सिंपल सी मिसाल देते हैं ना कि मैं कहूँ आग हाथ जलाती है, अब ये सच है, ठीक है, आपने इसको मान लिया और ये सच है भी, लेकिन मैं कहूँ कि पानी पानी जो है वो हाथ जलाता है, और अगर आप इसको मान लो,
हम्म। गर्म पानी हाथ जलाता है।
नहीं गर्म का तो लफ्ज़ ही नहीं ना, पानी को हम कह रहे हैं पानी हाथ जलाता है, तो आपने अगर ये सच मान लिया, अब उसमें गर्म का पहलू, तो वो सच्चाई का एलिमेंट उसमें आ गया, ठीक है।
ओके।
मिसाल के तौर पर मैंने आग में हाथ डाला और मेरा हाथ नहीं जला, तो क्या हुआ, मेरा सच तो बदल गया ना। कोई ताकत तो है जो सच बदल सकती है। किसी को आग में डाला गया था, कुछ नहीं हुआ उसे, तो कुछ तो फ़र्क, कुछ तो फ़र्क है ना सच।
यानी कि मिरेकल्स पे भी बिलीव है आपका, रब जो है।
हाँ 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 एक्चुअली है ही मिरेकल सारी दुनिया, मतलब आ, ये जिस जिस चीज़ को हम ऑर्डिनरी समझते हैं, ये पानी, आपको अगर 24 घंटे में पानी आधा गिलास ना मिले, आप अपना घर, ज़मीन, जायदाद सब देने को तैयार हो जाओगे कि मुझे पानी पिला दो, जिसकी वैल्यू कितनी बन जाती है।
हाँ।
वो एक बुज़ुर्ग ने से किसी ने पूछा था कि ये एक बादशाह ने कि ये जो मेरी सारी जो है, जो भी मेरी मिल्कियत है और ये इसकी कितनी वर्थ होगी, तो उस बुज़ुर्ग ने कहा कि तुम एक रेगिस्तान में घूम रहे हो और प्यास तुम्हें शदीद लगी और तुम बस मरने वाले हो, और कोई उसमें आके तुम्हें आधा गिलास पानी पिला दे तो तुम क्या करोगे?
हम्म।
तो उसने कहा मैं उसको अपनी आधी मिल्कियत दे दूंगा, आधी अपनी हुकूमत दे दूंगा। तो कहता तेरी सारी बादशाहत की औकात एक गिलास पानी है।
वाह वाह वाह। सर अब आप सिर्फ मुझे sculptor और painter नहीं, सूफ़ी भी साउंड कर रहे हैं। <laughs> सर ये मुझे बड़ी आपने इंटरेस्टिंग बात कर रहे हैं। मे बी मेरे अपने एक्सपीरियंस और ऑब्जर्वेशन के लिए ये पॉडकास्ट का बहुत हाई पॉइंट लग रहा है। मैंने इतनी ज़्यादा ना अपनी life में भी अगर मैं देखूं, एक दौड़ देखी, कॉलेज डिग्री की, फिर करियर की, फिर ups and down आए, और एक टाइम आया शादी के बाद जब मुझे लगा कि अब रुकना है अभी। और उसके बाद जो लोगों की एक फिर एक सोच है ना, अच्छा शादी है, बच्चे हैं, एक बच्चा होगा फिर दूसरा बच्चा होगा, क्या घर बनेगा। मैं हर एक को ना, और मैं लोगों को, आम आम लोगों को भी डिप्रेस भी देखती हूँ इसमें, और फिर सा, साथ एक आह भर के कहेंगे लेकिन फिर ज़िंदगी में ये भी तो चाहिए।
And I don't get it. आज इस स्टेज पे कोई मुझसे पूछे ना क्या चाहिए, तो लिटरली कासिम जो मेरे हस्बैंड हैं, सर बहुत अच्छे से जानते हैं, मैंने कासिम को यही बोला, मैंने कहा, वो अपने किसी प्रोजेक्ट की बात कर रहे थे, उनके ड्रामे की, मैंने कहा आज ये ड्रामा है, कल कोई और ड्रामा होगा, कासिम कामयाबी भी आएगी, नाकामी भी आएगी, आपकी अपनी एनर्जी और हैप्पीनेस क्या सिर्फ उस चीज़ से जुड़ी है जो आपकी ज़िंदगी का हिस्सा है, ज़िंदगी नहीं है। सेम मैंने कहा जब कोई मुझसे पूछता ना अच्छा अब तुमने आगे क्या करना है, अब इस स्टेज पे मैं ब्लैंक हो जाती हूँ, क्योंकि जो मैंने पहले किया था तो क्या मुझे उससे कितनी खुशी मिली, मेरे पास उसके साथ वर्ल्डली चलो अगर बात करें कितना पैसा आया, क्या उसने मुझे सेटिस्फाइड किया, तो I am somewhere in the middle to find out that peaceful world और मे बी स्पिरिचुअल वर्ल्ड।
बस दुआ करें अपने लिए। मैं बार बार इस ब्लेसिंग लफ्ज़ पे गौर ज़ोर दे रहा हूँ। उसकी वजह ये कि हर चीज़ आप अपनी मर्ज़ी से हासिल नहीं कर सकते, हर चीज़ आप ख़रीद नहीं सकते, हर चीज़ के लिए मटेरियल चीज़ें नहीं, हर मतलब उसके लिए I don't know
ये तकवा और ईमान पे भी बात जा रही है।
ईमान पर पे जाती है, नेक नियति पे जाती है।
हम हाँ।
फिर ये कि अगर आप देखो ना, हर आदमी एक जैसे हमने शुरू में बात की, ख़ास पैदा होता है, फिर जैसे जैसे वो ग्रो करता है जैसे एनवायरनमेंट में, फिर उसे उसी तरह की उसकी वही कंडीशनिंग होने लगती है, उसी तरह का उसके लिए अच्छे बुरे के फ़ैसले या उसकी वो सारी होने लगती है। तो अगर ये आप, आपकी अपब्रिंगिंग अच्छी है, आप एक हेल्दी इन्वायरमेंट में पले बड़े हो, पॉजिटिव इन्वायरमेंट में, तो आपको बहुत सारी चीज़ें बहुत सही वक्त पे समझ में आ जाती हैं। और फिर ज़िंदगी में रिग्रेट का ना होना भी एक बड़ी ब्लेसिंग है कि आपने कभी ज़िंदगी में कोई इस तरह की हरकतें ना की हों जिस पर आपको रिग्रेट हो। तो अब आप इसको स्पिरिचुअलिटी कह लो, सूफीज़म कह लो, रिलीजन कह लो, आप इसको जो भी कह लो, लेकिन
पॉजिटिव एनवायरनमेंट जो भी आपने कहा वो सिखाता है या फेलियर्स और हार्डशिप्स सिखाते हैं हमें life में?
अगेन देखो सादिया, दुनिया में सारी चीज़ें रिलेटिव, ये सारी टर्म्स रिलेटिव हैं। जब हम हम आ, सीखने की बात करते हैं तो आ, या हम पॉजिटिव एनवायरनमेंट की बात करते हैं तो आप अपने एक फेलियर को पॉजिटिव क्यों नहीं लेते? मतलब
इतनी सुबकी महसूस होती है <laughs> फेलियर के बारे में, लोग इतना ओन, अच्छा ओके, यस that's good, own करें।
नहीं नहीं, आप ओन करें, ओन करें। अच्छा दूसरी बात यह है कि एक्चुअली सारी लर्निंग होती ही फेलियर में। मतलब आप अगेन मुझे बार बार चीज़ें याद आ रही हैं, तो आप आप सीखते उनसे हो, बेवकूफ़ से आप सीखते हो और वो करने की नहीं करने की कोशिश करते जो वो करते हैं।
जी प्लीज़ बताएं।
मतलब इन अ वे कि अकल के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि आपने फिलोसफर्स के पास ही बैठना है, इंटेलेक्ट के पास ही बैठना है। हो सकता है कि रोड पे चलता हुआ कोई आपको कोई बात सिखा दे या कोई मतलब आपके मेरा ये बिलीव है कि आपका कोई एक टीचर नहीं होता, आपके करोड़ों टीचर होते हैं। मतलब एक तो वो इंस्टीट्यूट में सारे टीचर हैं, फिर एक कोई चलते फिरते टीचर होता है, फिर कोई एक आपको कोई, मैं कह रहा हूँ कचरा उठाने वाला कोई आपको ऐसी बात बोल देता है कि आप कहते हो वाह, मतलब आप आपको दिमाग हिल जाता है कि वो उस वक्त होता है जब आप अपने आप को ओपन रखें, अपने आप को अक्ले कुल ना समझें, अपने आप को हम्बल रखें, अपने स्पंज को हमेशा ड्राई रखें, वो जो एब्जॉर्ब करता रहे करता रहे, जैसे ही आपको लगे कि ये भर गया है पानी से, तो फिर गिलास जब भर जाता है तो फिर उसमें कहाँ डाल, उसको खाली रखें हमेशा।
हम्बल रखने पे मुझे इखलाक भी याद आ गया है कि इखलाक किसी लड़के का नाम नहीं, मेरा <laughs> मतलब है इखलाक जो हम सब लोगों का इखलाक जो है वो भी कितना मुतासर हुआ है with over over the time. अच्छा सर, हम बहुत सारे पॉडकास्ट मैं भी देखती हूँ, पाकिस्तान के भी और इंटरनेशनल भी, तो उसमें हमें डिफरेंट मोटिवेशनल स्पीकर्स नज़र आते हैं, लाइफ कोच नज़र आते हैं, स्पिरिचुअलिटी पे भी लोग बात करते हैं, तो आपका क्या ओपिनियन है इस बारे में?
देखो, मोटिवेशनल होने के लिए दो तरह की है। आ, एक तो ये होता है कि आप आप वो चीज़ें बता रहे हो जिनके थ्रू आप गुज़र चुके हो, वो आपकी पर्सनल लाइफ एक्सपीरियंसेस हैं और आप उसकी वजह से किसी को मोटिवेट कर रहे हो। दूसरी मोटिवेशन ये होती है कि कुछ रटे रटाए जुमले होते हैं और जो लोगों ने याद किए होते हैं, और जो हम बात कर रहे थे ना कि ये ये एज है ही डिसेप्शन की, मतलब इसमें हर बंदा एक्टर है, हर बंदा सॉरी हर बंदा नहीं, मेजॉरिटी एक्टर है। वो एक्टर किस तरह से है कि मैं यहाँ पे बैठ के वो बातें करूँ जिस पे क्लैप हो जाए, जिस पे वाह वाह हो जाए, अंदर से भले मैं कैसा भी हूँ, यानी जैसे कैमरा ऑफ होगा मैं कोई और पर्सन हूँ, जैसे ही कैमरा ऑन होगा तो मैं कोई और पर्सन हूँ। जैसे कहते हैं ना कि घर में बाप से या माँ से बच्चे वो नहीं सीखते जो वो बोल रहे होते हैं, वो वो सीखते हैं जो उनको करते हुए देखते हैं। सो अगर आप आप जो बोल रहे हो वो कर नहीं रहे आपकी लाइफ में, अब मैं बहुत हम्बल हो के और मैं बहुत अपने आप को शो करूँ कि जी मैं तो बहुत डाउन टू अर्थ हूँ क्योंकि कैमरा ऑन है, और जैसे ही कैमरा ऑफ हो तो मेरी एरोगेंस अंदर से आ जाए तो मैं क्या कर रहा हूँ। सो वहाँ प्रॉब्लम हो जाता है। तो जो भी मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं अगर वो अपनी सिंसियरिटी से, ऑनेस्टी से कुछ करते हैं मशवरा। कल परसों मैंने एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी पोस्ट के मौलवी साहब ने एक कोई मौलाना, उन्होंने इज्तिमा में कहा कि जी फ़लाने यूँ होते थे, फ़लाने यूँ होते थे, इतने ईंट ईंट के ऊपर सर रख के सो जाते थे और ये करते थे और दो दो टाइम में से एक टाइम का खाना खाते थे, और जैसे ही वो ख़त्म हुआ तो उन्होंने अपनी वो पजेरो या we go में बैठे और वो चले गए।
अब मुझे बताओ ना इस डुअलिटी का आप क्या करोगे? अब अगर मैं खुद ईंट पे सर रख के नहीं सो रहा हूँ तो मैं क्या मोटिवेशन क्या मोटिवेशन मैं मैं तो एक्ट कर रहा हूँ ना, मैं एक्टर हूँ। मैंने वो याद किया हुआ है कि हाँ हाँ ये ये बातें मैं कहूँगा, लोग मुतासर होंगे। उसके बाद मैंने अपनी लग्जरियस life गुजारनी है जाके। सो ये आर्ट में भी मैं बहुत सारे आर्टिस्ट को जानता हूँ जिनकी पर्सनल life या जिन, जिनकी जो प्राइवेट life है वो बिल्कुल फ़र्क है, लेकिन जैसे ही वो मीडिया पर आते हैं ना, इतनी चिकनी चुपड़ी, इतनी अच्छी बातें करेंगे, वही बातें जो याद की हुई हैं उन्होंने, जो रटी हुई हैं, जिससे कि इम्प्रेशन बढ़ता है कि ये ये गुरु हैं, ये महान हैं, ये। सो अगर पर्सनल life और आपकी मतलब जो आपकी सीक्रेट life कह लो या आपकी आइसोलेशन की life है और जो आपकी सरफेस पर life है, अगर उनका कॉन्ट्राडिक्शन है तो आपकी ज़िंदगी अजाब में है।
फिर आप गौर करें कि आप जो कह रहे हैं और जो कर रहे हैं, क्या वो मैच खाता है या कहने वाली बातें सिर्फ इम्प्रेस करने के लिए हैं?
फिर आप गौर। अच्छा सादिया, इसका हाँ नहीं, दूसरी पता है क्या, मैं मैं खुद पर्सनली जानता हूँ कि ऐसे लोगों किसी और को नहीं, मैंने जो कहा ना कि वो खुद अजाब में होते हैं, क्योंकि वो एक है ना, हर जगह का एक मास्क उन्होंने बनाया हुआ है, वो मास्क उनको याद रखना पड़ता है, वो ले के साथ चलना पड़ता है। सादिया के सामने आए ठक करके वो मास्क लगा लिया, फलानी जगह गए वो मास्क लगा लिया, तो वो ज़िंदगी अजाब है ना। अब अगर आपका मास्क नहीं है तो मैं सादिया के सामने बैठा हूँ तो भी मैं ये हूँ, मैं अपनी फैमिली के साथ हूँ तो भी मैं ये हूँ, स्टूडेंट से बात कर रहा हूँ तो भी मैं ये हूँ। तो सुकून जो ज़िंदगी में सबसे इम्पोर्टेंट है।
सबसे इम्पोर्टेंट है। सर कैसा लगा जब प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस मिला? इम्पोर्टेंट है। सर कैसा लगा जब प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस मिला?
ये प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस के लिए भी मुझे दो तीन दफ़ा अप्रोच किया गया, मैंने कहा नहीं मुझे नहीं चाहिए। लेकिन लास्ट ईयर कुछ ऐसी जगह से मुझे अप्रोच किया गया और इतना मतलब इंसिस्ट किया गया कि मैं ना नहीं कर सका। मुझे एक मेरे दोस्त ने बड़ा अजीब सा जुमला कहा, कहते जब्बार तू क्यों मना कर रहा है, तुझे लगता है तू डिज़र्व नहीं करता? तो मैंने कहा हाँ मुझे लगता है, लेकिन फिर मैंने सोचा, मैंने कहा यार मतलब आ, मैं, मैं स्पीचलेस हो गया ना। वो गोल नहीं है, वो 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 अचीवमेंट का वो लेवल नहीं है कि जब मुझे प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस मिल गया है तो बस I have done something, I have achieve something.
मुझे लग रहा है हमारे जो कैमरामैन है उन्होंने इशारा किया है कि टाइम्स अप, हमारे पास बैकअप नहीं है, तो आप इंटरव्यू ख़त्म करें जल्दी। जो life की मिजरी है, जो life का एक एक वो जो कहते हैं ना कंपटीशन ऑन हुआ हुआ है, उसके बारे में शायद लोगों को कुछ बेहतर अ, सर से मशवरे मिल सकते।
कंपटीशन जो है ना, कंपटीशन घोड़ों का होता है, इंसानों का नहीं होता।
इंसान कॉम्पीट नहीं करते, इंसान कोऑपरेट करते हैं, इंसान एक दूसरे को फैसिलिटेट करते हैं। तो ये जो हमारे अंदर जानवर डाल दिए गए ना, अगेन मैं बार बार जो लफ्ज़ एक बोल रहा हूँ, कंडीशनिंग और ब्रेन वॉशिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपने क्लास में फ़र्स्ट आना है। क्यों भाई फ़र्स्ट आना है? बच्चे की कंडीशनिंग कर देते हैं कि हम क्लास में फ़र्स्ट आना है, अगर फ़र्स्ट नहीं आया तो बेकार है। तो वो आई थिंक किसी ने कहा है ना कि अगर आप मछली को इस बात पे जज करो कि दरख्त पे चढ़ना है तो वो फेलियर है, उसका वो काम नहीं है।
किसी भी कौम को हम कैसे पहचानते हैं उनके रवैये से। डिजिटल वर्ल्ड पे जो कमेंट्स आते हैं, ऑल ओवर डिजिटल वर्ल्ड की मैं बात कर रही हूँ, उसमें बाज़ लोग अपनी आइडेंटिटी हिडन की हुई है, लेकिन इतनी गालियाँ होंगी, इतना ट्रोल करेंगे, चाहे वो एक्टर्स हैं या आम पर्सन है या इन्फ्लुएंसर है, एक तनकीद पे तनकीद है।
ये अपने आप को इससे बड़ा धोखा आप कोई दे नहीं सकते कि आप अपनी फ़ेक आईडी बना के और आप कुछ भी कमेंट करें। आप फ़ेक आईडी बना के दुनिया से छुपा रहे हैं ना, जिसने आपको बनाया है उसको तो पता है ना कि कौन ये कर रहा है, कौन ये आईडी है। तो एक्चुअली अगेन वही वही है कि आप अपने आप से झूठ बोलेंगे, झूठ की दुनिया में रहेंगे, मिजरेबल रहेंगे। अपने आप से सच बोलेंगे, जो है मोमेंट उसमें जिएंगे, जितना है उस पर शुक्र करेंगे, सुकून है।
आई होप आने वाले टाइम में फेसबुक, इंस्टा, यूट्यूब कुछ ऐसा डिज़ाइन करें कि अपने आईडी कार्ड से जो है ना आईडी बनाई जाएगी और आईडी कार्ड सबके किसी ना किसी तरीके से आइडेंटिटी जो है ना वो डिस्क्लोज करें, ताकि ये जो बहुत सारा बेहंगम तरीके से तनकीद और आ रही है ना वो तो रुके।
कुछ हाँ वो ऐसा हो।
तो thank you so much sir, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके।
चलें जी, ये आपके लिए, कासिम के लिए।